Hello friends, welcome once again. तो गाइज़, इस वीडियो में आपसे बात करूंगा कि आप दिल्ली में जो बच्चों का डेट ऑफ birth certificate होता है उसको आप कैसे बनवा सकते हैं। तो फ्रेंड, इसके लिए सबसे पहला प्रोसेस है कि आपको hospital के मेडिकल रिपोर्ट डिपार्टमेंट मतलब कि MRD सेक्शन में जाना पड़ता है। आपको hospital में MRD सेक्शन में जाना है। उसका फ्रेंड टाइमिंग ये रहता है नाइन ए एम से twelve P M Monday to Friday. तो फ्रेंड, जैसे कि आप कोई भी एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि सफदरजंग hospital है, तो वहाँ पे भी एक MRD डिपार्टमेंट होता है, तो आपको वहाँ पे जाना है सबसे पहले। तो फ्रेंड, इसके लिए क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं पेपर के, तो अगर उसकी बात करूँ तो सबसे पहले पेशेंट होते हैं, मतलब जो मदर हैं और जो चाइल्ड हैं, उनका एक डिस्चार्ज पेपर मिलता है। तो फ्रेंड, पेशेंट मतलब कि मदर और चाइल्ड का एक डिस्चार्ज पेपर मिलता है hospital से, तो आपको वो लेके जाना है उनके पास। तो आपको MRD सेक्शन में जाना है। अगर जैसे कि आप सफदरजंग की बात करते हैं तो फिर safdarjung hospital से जो डिस्चार्ज पेपर मिलता है मदर का और चाइल्ड का, दोनों आपको वहाँ पे लेके जाना है और उनको वहाँ पे दिखाना है। तो ये हो गई बात हमारे पास स्टेप वन, जो कि MRD डिपार्टमेंट का होता है। तो फ्रेंड, ये वो MRD डिपार्टमेंट है। जैसे कि मैं सफदरजंग की बात करता हूँ तो फिर वहाँ पे ये डिपार्टमेंट है, medical record department and training centre. तो फ्रेंड, आपको यहाँ पे जाना है, ठीक है। तो फ्रेंड, ये पहला स्टेप हो गया। तो फ्रेंड, इसके बाद क्या होगा कि जैसे ही आप MRD डिपार्टमेंट में जाएंगे तो फिर वो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे। तो फ्रेंड, रजिस्ट्रेशन नंबर मिलने के बाद वो आपको क्या बोलेंगे कि आप जाके इसका प्रिंट आउट ले लो। जैसे कि अगर आप सफदरजंग की बात करते हैं, मैं एग्जांपल जो ले रहा हूँ सफदरजंग का ही ले रहा हूँ, तो वहाँ पे वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे इंटरनेट कैफ़े होता है। रजिस्ट्रेशन नंबर से क्या करते हैं, वो डेट ऑफ birth certificate निकाल देते हैं, लेकिन उस डेट ऑफ birth certificate में बच्चे का नाम नहीं होता, मतलब पूरा सब कुछ बन जाता है, लेकिन उसमें क्या होता है कि बच्चे का नाम उसमें एडेड नहीं होता है। तो फ्रेंड, मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप उसका प्रिंट आउट ना ही निकलवाएं, क्योंकि इसका कोई ज़रूरत नहीं होता है, ठीक है। आपके पास जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलता है, आपका काम उसी से हो जाएगा, आपको प्रिंट आउट लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिर भी अगर आपको लगता है कि हाँ आपको प्रिंट आउट चाहिए तो फ्रेंड आप इंटरनेट कैफ़े में जा सकते हैं, आपका जो डेट ऑफ birth certificate है वो आपको मिल जाएगा, लेकिन बस उसमें यह है कि बच्चे का नाम उसमें एडेड नहीं होगा। इसके बाद फ्रेंड स्टेप नंबर टू है, उसमें क्या होगा कि एक फॉर्म होता है, child name addition application form होता है, आपको पूरा वो फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आपके पास माता पिता के आधार कार्ड की जो फोटोकॉपी होती है वो होनी चाहिए। और friend date of birth certificate के लिए बीस रुपये चार्ज होता है, तो फिर बीस रुपये का जुगाड़ करना पड़ता है। और फ्रेंड इसको आपको क्या करना पड़ता है, आपको NDMC office में सबमिट करना पड़ता है, ठीक है। तो फ्रेंड मैं आपको बताता हूँ कि जो child name addition application form है दिखता कैसा है।
तो फ्रेंड ये वो फॉर्म है, Child Name Addition form. तो फ्रेंड इसका ये फॉर्मेट है, to the registrar birth and death unit, Mandir Marg, New Delhi. तो फ्रेंड आप कहीं भी जाते हैं, जैसे कि आप, अगर मैं सफदरजंग की जैसे बात कर रहा हूँ, अगर वो क्या करते हैं कि वो आपको भेजते हैं सरोजनी नगर, वहाँ पे सरोजनी नगर का जो ऑफिस है आपको वहाँ भेजते हैं। तो फ्रेंड आपको क्या करना है, आपको जैसे कि इसका प्रिंट आउट ले लेना है। अगर आप प्रिंट आउट नहीं ले सकते तो आप चाहें तो इसको हाथ से भी एक पेपर पे लिख सकते हैं, ठीक है। पूरे यही डिटेल्स रहेंगे, आप पेपर पे लिख लीजिए। जैसे इसमें दे रखा है subject regarding child name addition, child name क्या रखना चाहते हैं अपनी मर्जी का रख सकते हैं। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ लिखना है, फिर बच्चे का मेल है या फिर बॉय आपको लिखना है, फिर हॉस्पिटल का नाम, अगर सफदरजंग से है तो सफदरजंग लिखना है। उसके बाद फिर फादर नेम, मदर नेम लिखना है, फिर एड्रेस लिखना है आपको यहाँ पे, और मोबाइल नंबर लिखना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप डेट लिख सकते हैं और फ्रेंड यहाँ पे आपको साइन करना पड़ता है, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड आपको क्या करना है, तो फ्रेंड इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं, एक, एक पेज पे आप इसको पूरा उतार लीजिए, सारी डिटेल्स फिल कर दीजिए, आपका काम उससे भी बन जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप प्रिंट आउट इसका नहीं ले रहे हैं या फिर आप हाथ से नहीं लिख रहे हैं, तो फिर अगर आप वहाँ पे जाते हैं, जैसे सरोजनी नगर ऑफिस जाते हैं जहाँ पे आपका बच्चे का डेट ऑफ birth certificate बनेगा, तो वहाँ पे भी क्या है, एक वहाँ पे इंटरनेट कैफ़े है, लेकिन वो काफ़ी दूर है और वहाँ पे इसका जो चार्ज है काफ़ी ज़्यादा लेंगे वो, लेकिन वहाँ पे आपको मिल जाएगा ये। तो बेटर यही है कि आप या तो इसका प्रिंट आउट ले लीजिए यहीं से, या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप हाथ से लिख लिख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये आपको भर देना है, साथ में इसके आपको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी लगा देनी है, मदर और फादर दोनों की। और फ्रेंड एक और इम्पोर्टेंट स्टेप ये है कि फ्रेंड जो इसको जमा करने के लिए जाएंगे वो पेरेंट्स को जाना पड़ेगा। अगर पेरेंट्स में से कोई भी नहीं जा रहा, जैसे कि मदर और फादर कोई भी नहीं जा रहा, तो फ्रेंड वो क्या करते हैं, वो आपको मना कर देते हैं, बोलते हैं कि आप मदर या फादर में से किसी को साथ लेके आइए। तो फ्रेंड इसके लिए आपको याद रखना है कि जो मदर या फादर हैं आपको उनको ही लेके जाना है इसके लिए, ठीक है। तो फ्रेंड अगर मैं बात करता हूँ कि जो birth certificate है, ठीक है, आप उसको जमा कहाँ करा सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड अगर एक साल से ऊपर हो गया है, ठीक है, बर्थ को या डेथ को, तो फ्रेंड आपको जाना पड़ेगा मंदिर मार्ग जाना पड़ेगा। अगर एक साल से ऊपर हो गया आपके बच्चे का जन्म और आपने सर्टिफिकेट नहीं बनवाया तो फिर आपको जाना पड़ेगा मंदिर मार्ग। और फ्रेंड अगर आपका जो बच्चा है उसका जो जन्म हुआ है अभी एक साल से कम ही हुआ है, ठीक है, तो फ्रेंड आपके घर के पास जो भी हॉस्पिटल है आप वहाँ पे जा सकते हो, या फिर हॉस्पिटल वाले क्या करते हैं खुद ही बता देते हैं कि आपको कहाँ जाना है, ठीक है। जैसे कि एक ऑप्शन है एस बी एस पैलेस का, जो कि लेडी हार्डिंग हॉस्पिटल है, ठीक है। एक ऑप्शन है चरक पालिका हॉस्पिटल का, जो कि मोतीबाग में है।
एक ऑप्शन है हमारे पास पालिका मैटरनिटी हॉस्पिटल का लोधी रोड पे है। एक ऑप्शन हमारे पास किदवई नगर न्यू दिल्ली का, जो कि एम्स में पड़ता है, ठीक है। फ्रेंड जो लास्ट ऑप्शन हमारे पास वो है सरोजिनी नगर सेंटर का, जो कि एम्स के पास पड़ता है। और अगर आप सफदरजंग से हैं तो फिर आपको यहीं जाना पड़ता है, सरोजिनी नगर सेंटर पे जाना पड़ता है, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये थी पूरी लिस्ट की आपको किस NDMC office में जाना पड़ेगा डेट ऑफ birth certificate या फिर डेथ सर्टिफिकेट बनाने के लिए। तो फ्रेंड अगर मैं बात करता हूँ कि उनका टाइमिंग क्या रहता है, तो फ्रेंड उनका टाइमिंग ये रहता है nine thirty to twelve thirty P M रहता है, मंडे टू सैटरडे रहता है। और ऑनलाइन सर्विसेज के लिए फ्रेंड ये यहाँ पे उन्होंने यू आर एल दे रखा है, आप, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि मैंने बताया कि आपको क्या करना है, जैसे कि वहाँ पे आपको वहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म जमा कर देना है, कोई मदर और फादर का आधार कार्ड लगा देना है और बीस रुपये लेंगे आपसे। और वो क्या करेंगे कि उसी दिन आपको बना के दे देते हैं। अगर वो उस टाइम ज़्यादा रश है तो फिर क्या करते हैं, वो आपको एक हफ्ते या फिर कुछ दिनों का टाइम देते हैं कि आप कुछ दिन बाद आना। तो फ्रेंड उसके बाद क्या होता है, फाइनली आपको इस तरीके का डेट ऑफ birth certificate आपको मिल जाता है वहाँ पे, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये था पूरा प्रोसेस। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको हॉस्पिटल के MRD डिपार्टमेंट में जाना होता है, जैसे सफदरजंग में एक MRD डिपार्टमेंट, आपको वहाँ जाना पड़ेगा। उसके लिए जो भी डिस्चार्ज पेपर, मतलब कि जो छुट्टी का पेपर होता है ना, जब डिस्चार्ज करते हैं पेशेंट को, जब छोड़ते हैं पेशेंट को, तो वहाँ पे क्या करते हैं, दो पेपर देते हैं, एक तो मदर का और एक चाइल्ड का, ठीक है। तो फिर आपको वो लेके जाना होता है MRD डिपार्टमेंट में। वो क्या करते हैं, आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे आपको। तो फ्रेंड वो रजिस्ट्रेशन नंबर क्या करते हैं, वो आपका जो आप पेपर, जो डिस्चार्ज पेपर होता है ना छुट्टी वाला, उसके, उसके पीछे वो क्या करते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर लिख देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको NDMC office जाना है, ठीक है। तो NDMC office जाने से पहले आपके पास एक child name addition application form होता है, वो आपको भर लेना है। पेरेंट्स का जो है आधार कार्ड का फोटोकॉपी लगा देना है और बीस रुपये आपसे चार्ज किए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आपको जाना है NDMC office, पेरेंट्स को जाना है, मतलब कि मम्मी या पापा में से किसी एक का जाना है और वहाँ पे इसको जमा कर देना है। ये वो Child Name Addition form है, ठीक है। आप इसको देख लीजिए, आप चाहे तो इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं या फिर आप इसको हाथ से लिख के एक पन्ने पे पूरा डिटेल भर के आप वहाँ पे जमा करा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड आपको जैसे मैंने बताया कि अगर बच्चे का जो जन्म है वो एक साल से ऊपर हो गया है तो फिर उसके लिए आपको मंदिर मार्ग जाना पड़ेगा। और जो फ्रेंड जो करंट ईयर सर्टिफिकेट होता है उसके लिए आपको जो आपके हॉस्पिटल वाले बोलते हैं वो नियरेस्ट आपको भेजेंगे NDMC office. जैसे कि सरोजिनी नगर है वो सफदरजंग हॉस्पिटल के लिए है, तो आपको वहाँ NDMC office जाना पड़ेगा। और ये एप्लीकेशन फॉर्म और आधार कार्ड जमा कराने के बाद आप फाइनली आपको क्या होगा, आपको इस तरीके से डेट ऑफ birth certificate मिल जाएगा।
तो फ्रेंड ये था पूरा प्रोसेस कि हम बच्चे का जो डेट ऑफ birth certificate होता है वो हम कैसे बनवा सकते हैं दिल्ली में। Thank you for watching this video, hope it will be helpful for you. So please subscribe my channel education Sabko. Friend please subscribe and press the bell icon and share this video as much as you can. Thank you.